ट्रिक को समझेंगे 2 Digit Number पे एंड then उसको अप्लाई करेंगे 3 पे, ताकि हम 3 को फास्ट कैलकुलेट कर पाए। 2 में हम सीखेंगे, 3 से निकालेंगे। तो चलिए 2 Digit Number से पहले हम स्टार्ट करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम 21 स्क्वायर की हेल्प से ट्रिक को समझेंगे और फिर बाकी के तीनों क्वेश्चन में ट्रिक को अप्लाई करेंगे और फिर एंड में हम 342 स्क्वायर कैलकुलेट करेंगे जो हमने स्टार्टिंग में बात करी थी। तो 21 स्क्वायर को हम देखते हैं क्या करना है। सबसे पहले देखो तीन नंबर है यहाँ पे, एक 2, एक 1 और एक स्क्वायर का 2। तो क्या करते हैं, सबसे पहले तीन पार्ट बनाने हैं। तो ये तीन पार्ट बन गए। सबसे पहले यूनिट प्लेस पे क्या है, 1। तो क्या कर देना है यहाँ पे, 1 का स्क्वायर, मींस जो भी यूनिट प्लेस पे हो उसका स्क्वायर करके यहाँ लिख देना है। तो 1 का स्क्वायर इज 1। फर्स्ट प्लेस पे क्या करना है, यहाँ पे 2 है, मींस जो हमारा सेकंड डिजिट है 2, उसका स्क्वायर 4। अब बीच में क्या आएगा, तो अगर आप देखेंगे बीच में आएगा हमारे पास में इन तीनों नंबर, जो भी नंबर यहाँ पे है, मतलब अगर 2 डिजिट का नंबर है तो यहाँ से 2 नंबर और उनका मल्टीप्लीकेशन 2 से, अगर 3 डिजिट का नंबर होगा तो तीनों का मल्टीप्लीकेशन। तो यह क्या आ जाएगा, 2 इंटू 1 इंटू 2। तो क्या हो जाएगा इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन 4। अगर कोई भी नंबर एक डिजिट से ज्यादा का होगा तो कैरी फॉरवर्ड होके आगे आ जाएगा, और अगर एक डिजिट का है तो वैसा ही रहेगा। तो क्या आ गई वैल्यू हमारे पास में, 441। और आप देख लेंगे 21 का स्क्वायर क्या होता है, 441। अब क्या करना है, ट्रिक समझ में आ गई। सबसे पहले करना है स्क्वायर इधर वाले नंबर का, 1 पे क्या करना है स्क्वायर लास्ट वाले नंबर का, और बीच में करना है जितने भी नंबर दिख रहे हैं उसमें सबका मल्टीप्लीकेशन। अभी ट्रिक अप्लाई करते हैं हम क्वेश्चंस पे। तो 33 का स्क्वायर हम कैलकुलेट करते हैं। देखो ट्रिक है तो इससे जल्दी होना चाहिए। तो सबसे पहले 3 का स्क्वायर 9, 3 का स्क्वायर 9, तीनों का मल्टीप्लीकेशन 3 इंटू 3 9, 9 इंटू 2 इज 18। तो अब क्या होगा, यहाँ पे 9 है, 9 ही आ जाएगा, 18 में से 8 आ जाएगा और कैरी फॉरवर्ड होकर के 1 आगे चल जाएगा, तो वैल्यू क्या जाएगी 1089, और यही 33 का स्क्वायर होता है। अब 96 के स्क्वायर में कैसे करेंगे देखते हैं। तो फिर से तीन पार्ट बनाएंगे, है ना, तो आ जाएगा 6 का स्क्वायर इज 36, 9 का स्क्वायर इज 81, 9 into 6 is 54, 54 into 2 is 108। क्या होगा अब 36 से 6 आ जाएगा, 3 आगे चला जाएगा, कैरी फॉरवर्ड, ये हो जाएगा 111, तो उसका 1 आ जाएगा, बाकी का 11 आगे चल जाएगा, और 81 प्लस 11 कितना हो जाएगा 92। तो आ गया हमारे पास में स्क्वायर 9216। तो इस ट्रिक से किसी भी 2 Digit Number का स्क्वायर तो हम बहुत आराम से कैलकुलेट कर लेते हैं। बट अब क्या होगा जब 3 Digit Number आ गया, इसमें तो हमने क्या करा था? फ़र्स्ट नंबर में का स्क्वायर यहाँ लिख दिया था, सेकंड नंबर का स्क्वायर यहाँ लिख दिया था। अब थ्री डिजिट है, इसको कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम करेंगे 111 को, उसके बाद में हम बात करेंगे 342 के लिए, जिसकी बात हमने स्टार्टिंग में करी थी। तो देखो, अब क्या करना है यहाँ पे? 111 में सेम प्रोसेस करेंगे हम, वापस से तीन पार्ट यहाँ पे बना लेंगे। अब नंबर चूज़ करते टाइम हम ध्यान रखेंगे, लास्ट डिजिट क्या है? वन, तो वन को हम एक नंबर लेंगे, और जो बचे हुए दोनों है ना वन वन, इनको क्या करेंगे? अलग अलग नहीं लेंगे, इसको हम एक ही नंबर लेंगे। जैसे 111 को हमने क्या बनाया? 11 और 1। अगर यही नंबर मेरे पास 137 होता तो हम कैसे बनाते? 13 एंड 7। तो इस तरीके से ब्रेक कर देना है। अब फ़र्स्ट पोजीशन पे क्या आएगा? जो हमारा बड़ा नंबर है 11, उसका स्क्वायर तो आ जाएगा कितना? 121। सेकंड प्लेस पे क्या आ जाएगा मेरे पास में? सारे नंबर का प्रोडक्ट्स, लेकिन ध्यान रखना अब की बार नंबर वन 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 नहीं है, 11 है, ठीक है, क्योंकि हमने ब्रेक कैसे करा? 11 1 और 2, तो क्या हो गया प्रोडक्ट 22, और लास्ट में वन का स्क्वायर इज़ वन। तो अब क्या होगा? वन की जगह वन आ जाएगा, 22 का टू आ जाएगा और टू कैरी फॉरवर्ड, और one two one plus two कितना जाएगा? वन टू थ्री। और यू कैन चेक कि 111 का स्क्वायर क्या आता है? 1 2 3 2 1 के इक्वल ही आता है। तो सी थ्री डिजिट का भी स्क्वायर कैलकुलेट करना कितना इजी है। अब हम बात करते हैं 342 की, जिसकी हमने वीडियो के स्टार्टिंग में बात करी थी। तो we know कि 342 का स्क्वायर ट्रेडिशनल मेथड से काफी लंबा होगा, क्योंकि 342 को 342 से मल्टीप्लाई करना मतलब तीन बार हम एक बार 2 से, एक बार 4 से, एक बार 3 से मल्टीप्लाई करेंगे। बट इस प्रोसेस में हम क्या करने वाले हैं? सी यहाँ पे अगर हमें थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, यहाँ पे मैं पहले ब्रेक करूँगा 34 में और फिर ब्रेक करूँगा 2 में, तो 34 और 2। अब प्रॉब्लम यहाँ पे क्या आएगी इस वाले क्वेश्चन में? सी उन क्वेश्चंस में क्या होता है, नंबर छोटे थे, बट यहाँ पे नंबर 34 है। तो देखिए स्टेप सेम ही होगी, पहली प्लेस पे आ जाएगा 34 का स्क्वायर, लास्ट प्लेस पे 2 का स्क्वायर 4, और बीच में क्या होगा 34, 2 और 2 का मल्टीप्लिकेशन, तो 34 इंटू फोर कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 136। अब मेन बात है 34 का स्क्वायर कैलकुलेट करना तो डिफिकल्ट टास्क हो गया, यहाँ पे कैसे करेंगे? डायरेक्ट तो लिख नहीं सकते, सेम मेथड हम यूज करेंगे। 4 का स्क्वायर क्या होता है, जो हमने अभी पहले सीखी टू डिजिट के लिए, वापस यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। तो 4 का स्क्वायर 6, फिर 1 आगे चला जाएगा, तीनों का प्रोडक्ट कितना है यहाँ पे 24, तो उसका 1 आ जाएगा तो 25 हो जाएगा। फिर 3 का स्क्वायर 9, उसमें 2 ऐड कर देंगे तो 11 हो जाएगा। तो देखो हमने जो मेथड अभी पहले सीखी इस क्वेश्चन में, उसे मुझे फिर से अप्लाई करना पड़ा, तो क्या हो गया 1156 मुझे देखो यहाँ पे कितना इजीली मिल गया। कई लोगों को याद होता है 34 स्क्वायर, लेकिन नहीं भी याद तो देखो इस मेथड से हमने तुरंत कैलकुलेट कर लिया। अब बाकी की प्रोसेस सेम 136 और 4। अब आंसर आ गया मेरे पास में। सबसे पहले 4 का 4 लिख दूँगा, यहाँ से 6 लूँगा, 13 मेरा कैरी ओवर, ये क्या जाएगा 1 1 5 6 प्लस 13 1 1 6 9 6 4, ये किसके इक्वल है ये है 342 का स्क्वायर। तो देखो 342 का स्क्वायर जो हमारा इतना लंबा जा सकता था, उसे हमने कितने मेथड में करा? केवल एक स्टेप में, बस ये लिखा मैंने और उसके बाद मेरा सॉल्व हो गया। तो ये मेथड हमारी स्क्वायर कैलकुलेट करने की VEDIC MATHS की one of the best methods हैं। तो I hope ये मेथड आपको अच्छी लगी होगी।